जीदाची की लिंक दिस्रिप्शन दीविच किवने है तुसिसी सारे जाने जाके चेक कर साकती हूं मैं यह भी होप करदा है कि तुसी सारे जन्याने इस पैसेज नू चंगी तरह सॉल्व कर लया होएगा तो जड़े भी थोड़े डाउट्स वगारा होनगे स्विच वो वन बाई वान वान सॉल्व होनदे जानगे इसमयर करके अपने डाउट्स एड़े भी हो पृष दे रहना ठीक है तो विल नोव वैट फो एव रहन वीनिक विल्व यह फिर्ट में धान वी थिए रीवन द्रीक्राइट थे नहीं विल्यू एवल्ट इन वेलो धिलो मौ ए है वे रिदिट री औ्लोल क्लिट आरी मेर्य आर टे सन्होंने विटट आर समør आरी समय क्लिफ लीड आरीารोक ग्रोडिल बदगे पॉर्षाइब यां ना पता है फिल्प तने धर इं और एकी आपड़ने फिल्प्र करने दो आपने रहे हैं अंडर अ डैश इन बॉरो डेल अंडर मतलब किस चीज दे नीचे फाइंड किता गया सी ग्रेफाइट नू बॉरो डेल देविच यह अपना 14th question है next देखो अल वीडियोज यह रीडिंग दिया टिप्स ने न ओ एदा नी दस्या जान दिया ओ प्रॉपर डिटेईल दे विच दस्या जान दिया ने ते हरे एक टाइप ओफ क्वेश्चन दी डिटेल दे विच तोनू ट्रिक्स एंड टिप्स जडिया ही हुँदिया न जिमें आपा स्क यह रहे एक हो कर सकने वाज या हरे एक टाइप अव क्वेश्चन विच अलंग वीडियोज दे विच थोनू मिल जुगी तरहने थैप के सटत्रीकram किंटा following information जाके सार निया वीडियोस देख लो I hope यो helpful होनगी है बहुत ज्यादा थो दिली ठीक है 15th question देखो ancient people used graphite to sign possession and number of dash मतलब graphite नू use करदे सी ancient people की करन ली possession sign करन ली ते number of kenya ची जनू sign करन ली ठीक है यह अपना 15th question है 15th question देखो the first pencil first pencil आपना कुछ दसना है गा was graphite wrapped in dash graphite नू किस चीज़े विच रब किता गया सी गा first pencil ओदो बनी इसी ठीक है ताहिए अपना 16th question है 17th question देखो in the 18th century 18th century अपना keyword आ गया the dash protect the mines when the value of graphite was realized मतलब केडी चीज़ प्रोटेक्ट गार दी सी mines नू यह अपना 17th question देविच आंसर लावांगे कोई next देखो इटली इस प्रबेबल इस प्रफर गार दी से अपर ओधस हांगे केडी यह प्रेंच टीक है यह अपना 19th question है अपना आपर 2-4 चल देए 20th question प्रडू इटली इस प्रबेबल इस प्रबेबले ए फुर्ट कंट्री इन ओल वर्ड तो में प्रेंचलस मतलब पहली कंट्री सी इतली जी डिविच पैंसल बनिया ऑगा इट्वेंटी इह वेने आपना 21st question देखो जर्म नी यॉज वर्यास काइंस पोड़। तो मेंक पैंसल गर्मन नाल की उनद है पैंसल हारड बंद यह थे शार्प बंद यह ओके था हो पैंसल आप रॉडूत प्रदूज है इन इमोर सिंस दे रीन अफ इलीजबेट वन सिंस दे रीन अफ एलीजबेट वन मतलब लीजबेट वन रें तो बाद पैंसल नहीं बंदियां हो ठीक है अपना 23rd इपर कॉमन सेंस नाल भी आंसर लगा साग नहीं था 24th question देखो दफेंसल वाज यूज दूरिंग थे फॉर्स अमेरिकन स्पेस एक्सपेडिशन फिर स्ट इस पुर्स अमेरिकन स्पेडिशन विले धेंसल तो यूज किता गया सी थी थीचिक है यह अपना 24th question है 25th question देखूं, American astronauts did not replace mechanical, मतलब उननने replace नहीं कीता सी कि ननू, mechanical pencils नू, immediately after the zero gravity pencils were invented, मतलब immediately replace नहीं कीता सी, मतलब time तो बाद replace कीता सी, clear? 26th question की है, pencils are unlikely to be used in future, मतलब pencils future दे विच यूज नहीं होनेगी, यह अद्दा लागदा है, नहीं अपने सारे questions सी थे, सारे questions दे keyword जिनना नाला पां आंसर माग कर सकने, okay? So, we'll start reading यह paragraph दे नाला पां आंसर माग करी चलना, okay? So, यह paragraph देखो सारे जाने. The beginning of the story of pencil started with lightning, graphite, the main material for producing a pencil was discovered in 1564 in Borrowdale. Borrowdale दीगा लोगी, discover होया सी, मतलब found होया सीगा, की found होया सी, graphite आपनू सारे keywords मिल रहे ने, कित्थे होया सी? In England, when lightning struck a local tree during a thunder, local people found out that the black substance spotted at the root of the unlucky tree. Root मतलब obviously tree दे नीचे हाना, ता tree दे नीचे मिल या सीग, graphite आपनू. So, 14th question दा, की answer आउगा, guys? Tell me the answer of 14th question, fast. Okay, RT is saying tree, very good. Any other one? Bakki विसार, answer करो, please. Okay, गुर्पिते सेंग root, द्रूविसेंग tree, root दा आपा अंडर तो लगा सक्देया, guys? Tree दी नीचे, tree दे अंडर की हों दिया, ओधी root हों दिया, ता root कोल मिल या सी, graphite मतलब tree दे नीचे मिल या सी, ता इथी आपना आंसे tree आउगा, 14th question दा, clear? So, 14th question answer will be tree. Anji, very good good peet, so आपा अंसे लेक्ता 14th question दा tree. उन आपा अगे चाल्दियां. Sorry. Next, देखो. It was soft, thus left marks everywhere. The chemistry was barely out of its infancy at the time. So, people mistook it for lead, equally black but much heavier. It was soon put to use by locals in marking. Mark करना मतलब, sign करना. Their sheep for signs of ownership and calculation. Ownership मतलब possession लिख्या होया सी होना. Ownership दी sign लिख्या होया सी हो. Sheep नू mark कर दे सी. Okay? इतो तो सी मेनू answer दस्वो अपना. 15th question the key answer होगा गया वники. Very good evening, Pvdg. I'm fine, what about you? यसटल मीन अंसर विव्टीन फ्यप्टींथ कॉस्टीन आपनि रखर देश्टी अकॉ फिरम पाइट प्रिवेशन तरह बेड़िए प्युलेशन आपन्यम के जिसे वीच न्न पाड क्या अंसर लाया करू गईस ना जा पहते हैं विभरीवें दूचेटू ने रोच था विभरीड था फ्रसेंग था so sheep will be the answer of our 15th question, okay, उना पां अग्गे चल दिया हुआ 3 paragraph पड़ दाया हुआ उना पां सारे जाने देखो very good Golu Britain wait a minute, let me I was also saying sheep very good Britain turns out to be the major major country where mines of graphite can be detected and developed even so, the first pencil was invented elsewhere as graphite is soft, it requires some form of encasement in Italy Italy दिगाल होगी देखोए थे graphite sticks were initially wrapped in string मतलब graphite sticks की हुँदियाने, मतलब pencils नू क्या गया है वी किस दिन आल रैपीता यांदा से उना नू spring दिन आल ते sheep skin, sheep skin मतलब animal skin नाल हना तो अपना एक होर आंसर लग जुगा 16th question आंसर लग यवगा गया है first tell me what would be the answer of our 16th question okay okay everyone is saying the same answer that is string so definitely अपना 16th question दा आंसर आजूगा string okay so string let me write it down will be the answer of 16th question अपना अगे चाल दियाँ इटली दी काल हो रही सी becoming perhaps perhaps मतलब शायद perhaps अपना प्रबेबली भी लिगा सकते हैं very first pencil in the world जब तो पहली pencil कि थे हो इसी दी इन्वेंट इटली देविच ना एथो तो सारे जान में आणसर दसो 20th question दा की आंसर होगा okay RT saying true very good any other one Dhruv is also saying true great great okay so definitely जब आपना 20th question दा आंसर होगा too because it is very evident very easy also इस सारे दे सारे आपनों keywords ही लिख होई मिल जानगा as it is so आपना 20th question दा आंसरा आज होगा true clear great अपना अगे चाल दियाँ है very good good Preet very good Raman very good love very good Jay yes so let's move on to the next questions अगे पड़ो बी परग्राफ दे हुन अपन बी परग्राफ बाकी दा नहीं पढ़ांगे क्योंकि अपना कोई आंसर नहीं लग होगा guys अपना सी परग्राफ चो पढ़ना स्टार कर दें सिद्धा although graphite core in pencil is still referred to as lead modern pencils do not contain lead as the lead of the pencil is actually a mix of finely ground graphite and clay powders the mixture is important because the amount of clay content added to the graphite depends on the intended pencil hardness and the amount of time spent on grinding the mixture determines the quality of the lead the more clay you put in the higher hardness the core has ठीके जी मतलब जिननी ज्यादा clay add करांगे उननी ज्यादा hard ते sharp बनुगी pencil तैस दा मतलब कि ये भी clay दे सिरते हुन दा हाँ hardness ते sharpness तो इस दे according तुसी मेनू आंसर दूस्वा अपना 22nd question दा की answer होगा guys what would be the answer for 22nd question first tell me you you are the saying falls very good any other one yes yes everyone okay good read through everyone is saying false तो definitely with wasting no time, आपा आंसर आजाँगे 20 second question दाजी false क्यों false, because इथे अपना subject changed है, subject भी जगाते अपना, जे थे led हुंदा, sorry, clay हुंदा ता आंसर आजाँदा, false, clear, very good everyone जिनने आंसर देता आपा अगे चाल देयां, जी परग्राफ पड़ देयां guys in England, pencils continue to be made from whole sawn graphite, मतलब continue हुंदा रहा, graphite तो बनना pencils है, मतलब pencils दा बनना रोक्या नहीं हैगा, ठीक है तो अपना सिद्धा आंसर लगा सकने, Elizabeth one the rain दी, नीचे गल होई हुई है, तो अपना Elizabeth one the rain लगा सकने, तो देखो 23rd question the answer given, answer the sodi, yes very good, jai, अपना 21st question the answer are juga not given, great, I forgot to write it down, but now you guys tell me the answer of 23rd question, fast okay Aarti is saying false, very good, any other one okay jai is saying false, great, lucky , wces are answering deterrence please, so definitely jump into any third question the answer as is गोगा वज वाई फॉल्स फॉल्स इधिक्श को स्टु बाद गारे गिवन ख़ाक और इसे विच विच गवन है वी अंतिनिव टॉड्यू सुथ तो आपनों जन्रली भी पते हाँ ना इंतो बाद पैंसिल्स अपनों हजे भी मिल दी आने राइट तो आपका कॉमन सेंस नाल भी आपका 23rd question answer false लगा सकने हैं बिना पड़ी तो अपनों है तो आपका थोड़ी बाथ जादा नी लोगा सकने थोड़ी बाथ जादा नी थोड़ी बाथ okay next lines but with the mass production of pencils they are getting drastically more popular in many countries with each passing decade as demands rise appetite for graphite sores according to the united states geological survey USDS the world production of natural graphite in 2012 was 1100,000 tons of which the following major exporters are China, India, Brazil, North Korea and Canada When the value of graphite was realized, the mines were taken over by government and guarded But the mines, the mines नूँ कौन कंट्रोल कारदा सी, देख पाल कारदा सी, उनना दी government, ते गार्ड कारदा सी, ठीक होनना नूँ government इट्थों तुसी में नूँ आंसर दो, 17th question दा की आंसर होगो guys, what would be the answer of her 17th question, fast tell me कर 있고 कुई या वगार्ल की आंसर जाईकोक होगागोगोन कारदा uses इनलो कि करदा मैं वेने को आंसरे लिएक जे अच मार्म जांसरे होगोगा होगो देस नूँ कि दो, 17 कूबे उनתव की जएए a इना अना सर दो, 1.0 okay okay many of you are saying not all of you but many of you are saying government so definitely 17th question is government so let me write it down answer of 17th question will be government okay very good very good very good love Golu Dhruv Raman Gurpreet Aarti now let's move on to the next lines of the paragraph and the paragraph I guess no answer I don't have to read it or then I don't have to read it a little bit if I was transported from Keswick to London in armed stage coaches in 1751 an act of parliament was passed making it an offense to steal or receive VAD VAD but questions was given right so key करना illegal है यह अपनों दस्या गया so इत्तो मैंनों तुस्सी 18th question दा भी answer लादू आप गाई tell me जो वासनू receive यह sell करदे सी ता लोग की करदे सी sorry जे लोग receive करदे सी वासनू या की करदे सी ता ओ की हुंदे सी commendable हुंदे सी तस्यो okay R.T. is saying steel very good J. is also saying steel great definitely with no wasting of no wastage of time I guess अपना 18th question answer आजूगा steel clear very good love is steel story yala steel ठीक है it is a verb अपना अग्गे चाल दिया इस पराइब देखो सारे जाने हुँँ that the United States did not use pencils in the outer space till they spent $1,000 to make a pencil to use in zero gravity conditions is in fact a fiction it is widely known that astronauts in Russia मतब रशीन अच्टानाट्स इगाल होगी used grease pencils grease pencils इगाल कर रहा हुँ grease pencils इगाल कर रहा हुँँ grease pencils इगाल कर रहा हुँँ अच्टानाट्स 19th question आंसर लाओ जी किया हुँगा it is very easy में थोड़ तो पुच्छूंगा भी नी आइगास so 19th question आंसर आजुगा जी अपना grease clear so grease will be the answer of our 19th question grease pencils प्रेफर कर देसी Russian astronauts अपने 10 questions रहे देख दियां कोई आंसर लागदा हुँँ या ने लागदा but it is also a fact that the counterparts in the United States use pencils in the outer space before real zero gravity pencil was invented they preferred mechanical pencils which produced fine lines much clearer than the smudgy lines left by the grease pencils the Russians favored the Russians here day favor कर देसी favor तो अपना प्रेफर लगजुगा ते तो वी अन से लगजुगा अपना ग्रीस clear very good Aarti very good Raman very good very good good very good good Greece लिख रहे ने कंप्री दनाम but it is a Greece with E and A okay and S but the lead tips of these mechanical pencils broke often that bit of graphite floating around the space capsule could get into someone's eyes or even find its way into machine your electronics causing an electrical shot or other problems but despite the fact that Americans did invent zero gravity pencils later they stuck to mechanical pencils for many years जब हाला कि Americans ने zero gravity pencils ने इन्वेंट कर लाया सी बट फिर भी होग बहुत साल ना लाई mechanical pencils से ही अड़के रही ठीक है तो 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 सी मेनों आंसर दोसो अपना हां जी yes Raman that's correct now 25th question आंसर किया होगा tell me first he okay Aarti is saying true very good any other one Ramani saying true Dhruva saying true very good everyone so definitely 25th question the answer 25th question's answer will be true clear because on an immediately shift key that's you know on a coffee time laser for mechanical pencils we prefer it as a very good jack so up now through answer to the very good good free no false will not be the answer deal the 25th question answer has got true here great they happen 24th answer is not given because the first space american expedition not given clear up against the back cloth of a digitalized world the prospect of pencil seems bleak in reality it does not the application of pencils has by now become so widespread that they can be seen everywhere such as classrooms meeting rooms and art rooms etc a spectrum of users are likely to continue to use it into the future matlab use karna continue raga future de which we matlab edha use band nahi hooga okay so apna zhi 26th questioner ki answer hajuga false clear i think very easy see ga okay so with this we have now completed our reading passage te edha level ji mein easy kaun ga and with the level definitely apanhu exam lewich dekhanu mil sakda hai uh okay i think ki eevala passage exam which aya hoya passage di hai je repeated exam di reading da hai passage a the history of pencil i think recently hi aya hoya a passage apanhu reading exam de wich okay so with this we have completed our reading passage and hence we are gonna terminate our live session also now so belga thonu guys call with the same at the same time with the new reading passage on a new live session for the pdf thonu kaal morning de wich mil juga te ek request bauti jata humble tarikya naa please like it is a humble request it is a humble request you know what you like session oh please like karo the comment so that we can improve to give you much better content okay so yes mil jana thonu kal till then keep on practicing and you will definitely bye bye guys thank you for joining see you tomorrow